भारत जोड़ो आंदोलन की सफलता से Congress में नई जान आ गई है। पार्टी अब इस यात्रा को विस्तार देने की रणनीति बनाने में जुटी है। जिन राज्यों में यात्रा नहीं पहुंची, वहां इस तरह की यात्राएं शुरू करने पर काम शुरू हो गया है। इसे लेकर Congress प्रवक्ता Jairam Ramesh ने पार्टी की पूरी रणनीति साफ कर दी है। तो क्या कहा Jairam Ramesh ने, देखते हैं ये रिपोर्ट। Bharat Jodo Yatra को 55 दिन हो चुके हैं और यात्रा लगातार चल रही है। rahul gandhi के नेतृत्व में चल रही ये यात्रा रोज नए रिकॉर्ड बना रही है, जिसके बाद अब Congress इस यात्रा का विस्तार करने की तैयारी में है। Bharat Jodo Yatra तो अपने तय रूट पर ही चलेगी, लेकिन जिन राज्यों से यात्रा होकर नहीं निकल रही है उन राज्यों में अलग से यात्राएं निकाली जाएंगी। Congress प्रवक्ता Jairam Ramesh ने हैदराबाद में बताया कि आज असम में Congress की पदयात्रा शुरू हुई है। बुधवार से ओडिशा में यात्रा शुरू होगी। डेढ़ महीने बाद पश्चिम बंगाल में Congress यात्रा शुरू करेगी। प्रदेश के नेता राष्ट्रीय स्तर के नेताओं के साथ पदयात्रा में शामिल होंगे। इसके साथ ही Jairam Ramesh ने गुजरात और हिमाचल प्रदेश चुनाव को लेकर भी बड़ा दावा कर दिया है। उन्होंने कहा है कि दोनों ही राज्यों में सरकार के खिलाफ जनता में आक्रोश है। इसके साथ ही Jairam Ramesh ने आप और AIMIM को भी जमकर घेरा। उन्होंने कहा कि आपकी गुजरात में कोई मौजूदगी नहीं है और वह बीजेपी के साथ शेडो बॉक्सिंग में लगी हुई है। आप नेता जिस तरह से प्रचार कर रहे हैं और मुद्दे उठा रहे हैं, हमें बीजेपी और आप में कोई फर्क नहीं दिखता। दिल्ली और पंजाब में आप सरकारी विज्ञापन के जरिए भ्रम फैला रही हैं। गुजरात में लड़ाई Congress और बीजेपी के बीच है। Congress नेता ने कहा कि आपका जन्म ही 2012 में आरएसएस समर्थित आंदोलन से हुआ था। आप बीजेपी की बी टीम है जो Congress के वोटों को बांटने के लिए चुनाव लड़ रही है। AIMIM पर निशाना साधते हुए Congress प्रवक्ता ने कहा कि वो भी आपकी तरह बीजेपी की बी टीम है। AIMIM पहले यूपीए का हिस्सा था, आज AIMIM बीजेपी का बूस्टर डोज है। वे एक साथ बिहार, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और दूसरे राज्यों में AIMIM बीजेपी के इशारे पर चुनाव लड़ने में व्यस्त है। db live ki report.